आज का वीडियो sometimes मैं beginning बिगनर से लिए बना रहा हूं और आज के इस वीडियो में बताने वाले हैं कि Cave और Sab Aze में क्या अंतर होता है। दोस्तों अगर आप नहीं जाते हैं इन दोनों में क्या अंतर है तो वीडियो को लाट सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल प्रेक्टिकल करके दिखाने वाला हूँ, वीडियो को पूरा देखने पे बिल्कुल आप जान जाएंगे कि इन दोनों में क्या अंतर है और इसका योज कैसे किया जाता है। तो दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले अगर आप चैनल पे पहली बारा आएं, कंप्यूटर लेप्टाप से रिलेटेड वीडियो को देखना पसंद करते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए, तो चलिए दोस्तों बेना किसी डिले के शुरुआत करते इसमें मैं अपने लेप्टाप के स्क्रीन पर आ चुका हूँ और मैं यहाँ पर बताना चाहूँगा कि सेब और सेब एज का जो यूज है समाने तब मैक्सिमम जो है एप्लिकेशन में दिया गया होता है, तो चलिए मैं यहाँ पर एक एप्लिकेशन MS Word को ले लेता हूँ औ और यहाँ पर जो वर्ड का एप्लिकेशन है इसको हम ओपन कर लेते हैं, तो यह अप्लिकेशन है इस पर हम क्लिक कर लेते हैं, तो यहाँ पर देख पा रहा है MS Word का एप्लिकेशन यहाँ पर ओपन हो चुका है, दोस्तों यहाँ पर हम एक रेंडमली टेक्स लिकेंगे, उस word के अंदर एक बहुत ही एक magic वाला जो है function है उसको हम यहाँ पर use करेंगे और यहाँ पर हमको randomly text मिल जाएगा और उशी को हम यहाँ पर save करके आपको दिखाएंगे और इसे आपको समय के भी बचत होगी तो दोस्तो random text ms word में लिखने के लिए आपको equal to shine लिखना है और इसके बाद यहाँ पर आपको randrand लिखना है इसके बाद यहाँ पर आपको कितनी lines चाहिए और कितनी paragraph चाहिए तो मैं यहाँ पर चाहता हूँ कि 10 paragraph हो और प्रतेक में 10 line हो तो यह इस तरह से आप command दे सकते हैं यहाँ पर bracket आपको बंद करना है जैसे हम यहाँ पर enter कर रहें तो देख पा रहा है यहाँ पर हमको लिखे लिखा है randomly text आ चुके हैं तो हमको लिखना नहीं पड़ा इसलिए इसको मैंने यहाँ पर use किया और आप comment करके बताइएगा कि यह function आपको कैसा लगा तो शलिए यहाँ पर आप देख पा रहा है यहाँ पर text को लिखा जा चुका है अब हम सबसे पहले इसको save करेंगे save करने का क्या मतलब होता है कि जब भी किसी file को हम save करते है तो save करने से पहले वो हमारे RAM के अंदर होता है RAM जो है temporary होता है temporary memory होती है अगर light की supply चल जाए हम application को बंद कर दे तो जो भी कुछ हमने लिखा है वो चीज हमको नहीं मिल पाएगा और जब file को save कर देते है तो computer laptop जो भी हो उसके hard disk में जाके save हो जाता है और उसको हम future में इस्तेमाल कर शकते हैं तो चलिए सबसे पहले इसको हम save करेंगे तो दोस्तों save का मतलब होता है किसी भी data या information को जो भी file हम बनाए है उसका record जो computer laptop के hard disk में save करना होता है जिससे कि हम उस file को in future इस्तेमाल कर शकते हैं तो आपको save करने के लिए file पर click करेंगे यहाँ पर आपको option मिल जाएगा save यहाँ पर आपको save पर click करना है save पर click करने के बाद पुशा जा रहा है आप इसको कहाँ पर save करना चाहते हैं तो मैं यहाँ पर desktop selector लेता हूँ desktop के बाद यहाँ पर देख पा रहा है और इसको desktop पर हम save कर लेते हैं तो जैसे मैं click किया तो जो इसका यह record है हमारे इस desktop के screen पर आप देख पा रहा है यहाँ पर, आप यहाँ पर save आच चुका है तो चलिए मैं इसको एक बार फिर से open कर लेता हूँ तो आप देख पा रहा है जैसे यह open होगा तो इसके अंदर जो भी कुछ मैंने लिखा था लगबद आप देख पा रहे हैं यहाँ पर आगर number आप pages की बात करें तो आप देख पा रहे हैं इसमें 3 page लिखा हुआ है automatic ए random text था अब माली इसके अंदर हम यहाँ पर last में कुछ और text इसमें अगर हम लिखना चाहते है जिसे माली मैं यहाँ पर कुछ randomly A, B, C, D कुछ भी मैं आप यहाँ पर type कर देता हूँ आप कुछ भी यहाँ पर लिख लिए सिर्फ मैं आपको बताने के लिए आप देख पा रहे हैं मैंने आप पर randomly कुछ text इसे type कर दिया है तो यहाँ पर जो file पहले सिवनी थी इसके अंदर आप देख पा रहे हैं यहाँ पर तीन line बढ़ चुकी है अगर इसको हम save करते हैं अगर हम save करेंगे simply आपने आप देख पा रहे हैं corner पर save दिया जैसे हम इसे पर click करेंगे तो जो मैंने तीन line यहाँ पर भी randomly type किया है यह जो तीन line है जो main जो हमारी file is save उसके अंदर जाके यह store हो जाएगा लेकिन दोस्तों save as का यह मतलब होता है कि अगर हम इसी record को जब हम save करें तो जो हमारा पहले का जो file है वो तो पड़ी रहे एक नई file जो है create हो जाए और उस नई file में जो हमने अत्रिक traditional जोड़ा है वो चीज अलग से आ जाए तो इसलिए हम यहाँ पर save as का इस्तेमाल करेंगे कहने का मतलब save as के माद्यम से हम एक नई file create कर सकते हैं और जो हमारी पहली file है वो पहले से हमारी save होगी तो जैसे मैं यहाँ पर इसको फिर से save as करके दिखाता हूँ तो मैं यहाँ पर file पर click करता हूँ और यहाँ पर save as जैसे हम यहाँ पर save as पर जाएंगे पूछा जाएगा कहाँ पर save करना इसको मैं desktop पर ही save कर ले रहा हूं तो यहां पर desktop पर पहला जो file था save था और चलिए इसका नाम मैं save as कर लेता हूं तो मैंने इसका नाम save as कर दिया इसको मैं desktop पर save कर ले रहा हूं और फिर यहां पर इसको मैं यहां पर close कर दे रहा हूं और दोनों file को यहां पर open करके आपको बताने की कोशिश करता हूं कि दोनों में क्या अंतर आ रहा है जो यहां पर save वाली फाइल आप देख पा रहे हैं जैसे हम इस पर click कर रहे हैं शुरू में हमने जो लिखा था फाइल यहां पर देख रही है इसके अंदर जो हमने तीन लाइन अलग से जोड़ा था वो इसके अंदर नहीं आया है और यहीं पर अगर हम इसको बंद कर देते हैं Save as वाले को open करते हैं तो इसके अंदर जो हमने last में तीन लाइन अपनी तरफ से जोड़ा था वो लाइने यहाँ पर आपको देख जाएंगी तो देख पारें यहाँ के last के तीन लाइन ने आ चुकी है और यह एक निया फाइल क्रियेट हो चुका है जिसका नाम मैंने आपे Save as रखा है तो दोस्तों उमीद करता हूँ कि आप बिल्कुल सीख गए होंगे कि Save as और Shape में क्या अंतर है अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट करिए उसका हम जवाब देंगे तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो अगर आपको बढ़ियें लगाओ तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा तो दोस्तों मिलते हैं अगले इनफॉर्मेटिव वीडियो में तब तक थैंक्यू, have a nice day